हेलो बच्चा party, welcome back to the quick revision of regression. Correlation का रिवीजन हमने कर लिया, उसके बाद मैंने कोरिलेशन के तीन एमसीक्यूज के वीडियो डाले थे जिसमें तुम लोगों का सीएमए मॉड्यूल भी कवर था, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी कवर थे, कॉन्सेप्ट्स भी कवर थे। बट आज हम लोग करने वाले हैं Regression का एक फास्ट है क्विक रिवीजन। बट Regression के क्वेश्चंस मैं कवर नहीं कर रहा हूँ, बहुत सिंपल सा रीजन है क्योंकि Regression के क्वेश्चंस बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं। मैं तुम लोग को दिखा भी दूंगा किस टाइप के होते हैं, इसलिए हम लोग को क्वेश्चंस कवर करने की जरूरत नहीं है, बट तुम्हारे कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए रिवीजन की जरूरत हमें जरूर थी। तो let's get started with the topic which we called regression. But first of all video में आगे बढ़ने से पहले तुम लोग को पता है तुम लोगों को क्या करना है। चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक भी कर लेना है और कमेंट करके बता भी देना है अपनी भावनाएं। चलो Regression, तो regression chapter is based on equations. Yes guys, linear equations पे बेस्ड है Regression चैप्टर, जहां पर it is an estimate of the dependent variable according to the behaviour of independent variable. मतलब एक वेरिएबल ऐसा होता है जो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होता है, मतलब ये जैसे जैसे चेंज होगा ये भी चेंज होगा, बट ये जो चेंज होगा वो कितना चेंज होगा वो निकालना है हमको, और जो हम लोग यूज करने वाले इस चैप्टर के अंदर Regression इक्वेशंस। ठीक है, मतलब ये वाला जो इक्वेशन चेंज हो रहा है अपने से, इसके कारण ये वाला जो वेरिएबल कितना चेंज हो रहा है वो हम लोग निकालते हैं इस चैप्टर के अंदर। ठीक है, एग्जाम्पल समझो, ये रेनफॉल है, क्रॉप है, तो रेनफॉल इंडिपेंडेंट है, रेनफॉल किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। हाँ डिपेंडेंट है भगवान के ऊपर। ठीक है, जैसे देखो इस बार ज्यादा रेनफॉल हुई नहीं है हमारे स्टेट में। ठीक है, तो ये रेनफॉल इंडिपेंडेंट है, अपने हिसाब से होती है, but crop is dependent on rainfall. मतलब कितनी क्रॉप उगेगी वो डिपेंडेंट है डायरेक्टली कितनी रेनफॉल होगी उसके ऊपर। So what we can say, this is dependent. तो मान लो तुमको इतना इतना डेटा दिया रहता है, तुम लोगों को एक डेटा मिसिंग दे देता है, बोलता है बताओ कितना होगा क्रॉप, तो तुमको निकालना होता है, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Regression बोलते हैं। ठीक है, तो अब Regression इक्वेशन हमको बनाने पड़ते हैं। Regression इक्वेशन दो टाइप के होते हैं, वे, वे, दो वेरिएबल है अपने पास, एक्स और वाई। तो ऐसा हो सकता है कि वाई डिपेंडेंट है एक्स के ऊपर, और ये भी हो सकता है कि एक्स डिपेंडेंट है वाई के ऊपर। So we simply say y dependent on x और वाई ऑन एक्स बोलते हैं हम लोग इसको, और इसको हम लोग एक्स ऑन वाई बोलते हैं when x is dependent on y। ठीक है, इक्वेशन कुछ इस प्रकार से दिखता है आपको कि ये देखो, जब आप वाई ऑन एक्स बना रहे हो तो आपको बी वाई एक्स निकालना है, और जब एक्स ऑन वाई बना रहे हो तो आपको बी एक्स वाई निकालना है। आ रही है बात समझ में? ठीक है, अब ये बी वाई एक्स और बी एक्स ऑन वाई क्या होता है ये मैं बताऊंगा तुम लोगों को। इसको हम बोलते हैं Regression कोएफिशिएंट्स। क्या बोलते हैं? Regression कोएफिशिएंट्स बोलते हैं। ये हम लोगों को सॉल्व निकालना पड़ता है और उसके लिए हमारे पास सेपरेट तीन फॉर्मूले होते हैं डिपेंडिंग अपॉन क्वेश्चन हमको क्या डेटा प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है, अब देखो इक्वेशन कैसे फॉर्म होता है। बी वाई ऑन एक्स दिया हुआ है, इस साइड में वाई है, इस साइड में एक्स है, तो जिस साइड में वाई है उस साइड में आप लिखोगे वाई माइनस वाई बार। अब वाई बार क्या होता है? मीन, आपको पता है, और वाई इज अ वेरिएबल। ठीक है, वाई तो वेरिएबल है, और राइट साइड में एक्स है तो यहां पर लिखोगे एक्स माइनस एक्स बार। ये आपका बन गया Regression इक्वेशन। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो y is equal to a plus b x के फॉर्मेट में आपको इसको लिखना होता है। किसको? Y on x को। अब वैसे ही x on y को देखो, बी एक्स ऑन वाई, तो x लेफ्ट साइड में तो x माइनस बार x, और y right side में तो y minus बार y, ठीक है। यहाँ पर भी x और y variable है, x bar y bar mean है और b x on y आपका Regression कोएफिशिएंट है। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो x is equal to के फॉर्मेट में लिखोगे क्योंकि ये x dependent on y है, और इसको y is equal to के फॉर्मेट में लिखोगे क्योंकि y dependent upon x है। इसके बाद b represent कर रहा है Regression कोएफिशिएंट्स को, आपको पता होगी ये बात। ये देखो यहाँ पर जो b represent कर रहा है वो रिप्रेजेंट कर रहा है Regression कोएफिशिएंट्स को, ठीक है। और a और b दोनों रिप्रेजेंट कर रहे हैं Regression पैरामीटर्स को, ठीक है। अब देखो b y on x और b x on y निकालने के अपने पास तीन तीन तरीके हैं डिपेंडिंग अपॉन क्वेश्चन हम लोगों को क्या डेटा प्रोवाइड किया है। अगर हमको क्वेश्चन रॉ डेटा प्रोवाइड कर दिया है, x दे दिया है, y दे दिया है सारे, तो हम लोग ये वाला पहला वाला फॉर्मूला यूज करोगे which is something like Karl Pearson का फॉर्मूला जो कि हम लोग कोरिलेशन में देखे थे। ऊपर का सेम है, देखो n sigma x y minus sigma x into sigma y. नीचे में ये देखो भाई बी वाई ऑन एक्स निकाल रहा हूं तो बाद में एक्स है तो नीचे में एक्स का आएगा, क्या आएगा, n sigma x square minus sigma x का होल स्क्वायर। अब वैसे यहाँ पर बाद में वाई है तो नीचे में देखो वाई आएगा, ठीक है। इसके बाद एस डी का यूज करके भी निकाल सकते हो, क्वेश्चन में एस डी प्रोवाइडेड रहेगा। तो देखो बी वाई ऑन एक्स, तो वाई ऊपर है तो ये देखो वाई ऊपर, एक्स नीचे तो ये देखो एस डी ऑफ एक्स नीचे, और आर से आपको इसको मल्टीप्लाई करना है। तो जब आपको क्वेश्चन में R S D of x S D of Y दे देगा तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो। इस केस में ये देखो एक्स पहले है तो एक्स ऊपर, वाई बाद में तो वाई नीचे, ठीक है। फिर फाइनली तीसरा फॉर्मूला आता है आपका कोवेरियंस पे बेस्ड है। तो बी वाई ऑन एक्स निकालना है तो बाद में एक्स है तो नीचे एस डी ऑफ एक्स का स्क्वायर लोगे, और यहाँ वाई बाद में तो नीचे एस डी ऑफ वाई का स्क्वायर लोगे, और ऊपर में तो same covariance of x y covariance of x y. Are you getting my point guys? Yes भैया, yes we are getting your point, ठीक है। तो ये आपके फॉर्मूले हो सकते हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, अलग अलग फॉर्मूले यूज हो सकते हैं। जैसे मैं तुम लोगों को अगर क्वेश्चन दिखाऊं, ये देखो, ये direct formula number one, formula number one, formula number one, इसके ऊपर अभी मैं बात करूंगा। और हम्म, ये देखो एस डी दिया हुआ है फॉर्मूला नंबर टू, ऐसे करके मतलब क्वेश्चन में जो डेटा दिया हुआ है उसके according you are going to decide कि हमको कौन सा फॉर्मूला यूज करना है। Okay yes. Responsiveness of regression due to change in origin और स्केल। तो भाई अगर ओरिजिन या स्केल चेंज हो रहा है तो Regression में क्या फर्क पड़ता है? तो it is not affected by change in origin, इससे इसको फर्क नहीं पड़ता, but it is affected by change in scale, इसको मल्टीप्लाई डिवीजन से फर्क पड़ता है। इसका मतलब ये है कि अगर आपको क्वेश्चन में बी वाई ऑन एक्स या बी एक्स ऑन वाई दिया रहे और आपको कुछ दूसरा निकालने के लिए बोले, जैसे मान लो बी you we निकालने बोल दे या बी वी यू निकालने बोल दे, तो आपको क्या करना है, आपका जो स्केल रहेगा वाई का, ये देखो ऊपर पहले वाई है तो ऊपर में वाई, बाद में एक्स है तो नीचे एक्स। वैसे यहाँ पर ये देखो ये स्केल है, ये स्केल है, बस आपको स्केल से मल्टीप्लाई कर देना है, ये दोनों स्केल है ना, एम रिप्रेजेंट here scale, ठीक है। यस भैया, क्या रिलेशनशिप है कोरिलेशन Regression के बीच में? बहुत इजी, बहुत बार आता है ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में, याद रखना। कोरिलेशन is equal to होता है plus minus root over Regression coefficients, दोनों Regression कोएफिशिएंट। अब मुद्दा यह है कब प्लस लेना है कब माइनस लेना है। तो अगर आपका ये दोनों आइटम प्लस है तो आपको साइन प्लस लेना है, और अगर आपका ये दोनों आइटम माइनस है तो आपको साइन माइनस लेना है। बात ठीक है। और ये वाला क्वेश्चन आपको याद है, ट्रायल एंड एरर से हम लोग सॉल्व करते थे। हम लोग पहले इक्वेशन को बी वाई ऑन एक्स एज्यूम करते थे, दूसरे को बी एक्स ऑन वाई। अगर हम लोगों का आंसर माइनस वन से प्लस वन के बीच में आ जाता था तो हम लोग बोल देते थे हाँ भाई सही एज्यूम किए हैं। बट अगर हमारा आंसर इस एरिया के बाहर आया तो हम लोग फिर उल्टा एज्यूम करते थे, पहले वाले को बी एक्स ऑन वाई, दूसरे को बी वाई ऑन एक्स, ठीक है। पहली प्रायोरिटी, पहले इक्वेशन को हमेशा B Y on X assume करना, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम यही फंस जाता है, मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है। फिर the sign of B x और Y, B Y x and R are always going to be same. ये भी तुम लोग को याद रखना है कि जब भी Regression कोएफिशिएंट्स होंगे, ठीक है, और तुम्हारा कोरिलेशन होगा, तीनों के साइन कभी भी सेम होते हैं। मतलब अगर ये दोनों पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव होगा, ये दोनों नेगेटिव है तो ये भी नेगेटिव ही होगा, ठीक है। और जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है Regression लाइन का, आर there mean, मतलब जब आप दो Regression लाइन को साइमल्टेनियस इक्वेशन मेथड से सॉल्व करोगे और सॉल्व करके तुम आंसर निकालोगे तो जो आंसर तुम्हारा एक्स का वैल्यू और वाई का वैल्यू आएगा वो तुम्हारे कुछ नहीं, वो तुम्हारे मीन्स होंगे। क्या होंगे? मीन्स होंगे। आ गई बात समझ में? यस भैया। तो बस Regression के अंदर कॉन्सेप्ट सिर्फ इतने ही है, बहुत छोटू सा चैप्टर ही है। अब ये देखो यहाँ पर जैसे मैं तुम लोग को क्वेश्चन दिखा रहा था, तो ये देखो ये तुमको दो इक्वेशन दिए हुए हैं, तुमको क्वेश्चन ने बोला कि भाई एक्स वाई वेरिएबल के मीन निकाल दो और कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन निकाल दो। तो ये देखो हमने सबसे पहले क्या किया, साइमल्टेनियसली इसको सॉल्व किया, साइमल्टेनियस सॉल्व किए तो y की वैल्यू 90, x की वैल्यू 130 आ गई, तो ये उनकी मीन्स है। उसके बाद हमने क्या किया, देखो हमने एज्यूम किया कि ये वाला equation B Y on X है और ये वाला equation B X on Y. उसके बाद हमने एज्यूम किया ये वाला B X on Y, B Y on X. हम मैं साइड बाय साइड लेके चला था समझाने के लिए, ठीक है। तो अब यहां पर मैं निकाल लूंगा y is equal to, क्योंकि y on x है, और यहां पर मैं निकाल लूंगा x is equal to, क्योंकि x on y है। वैसे ही यहां पर मैं निकाल दूंगा x is equal to, क्योंकि x on y है, और यहां पर मैं निकाल दूंगा y is equal to, क्योंकि y on x है। इतना निकलने के बाद अब आपको क्या लेना है, आपको Regression कोएफिशिएंट्स को उठाना है। तो Regression कोएफिशिएंट कहां पर होते हैं, ये देखो मैं जब मैं तुम लोगों को पढ़ा रहा था तब मैं तुमको दिखाया था कि जो b होता है इक्वेशन में, जो b होता है मतलब जो x के साथ चिपका हुआ है और यहाँ पर जो y के साथ चिपका हुआ है वही तुम्हारा Regression कोएफिशिएंट होता है, जो यहाँ x के साथ चिपका हुआ है और यहाँ y के साथ चिपका हुआ है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर x के साथ वन बाय टू चिपका है और थ्री बाय टू चिपका है y के साथ, यहाँ पर टू चिपका है y के साथ और टू बाय थ्री चिपका है x के साथ। तो यही मेरे Regression कोएफिशिएंट है। तो देखो मैंने लिखा है b y on x is one by two and b x on y is three by two. Although ये देखो यहाँ पर भी b x on y two है और b y on x two by three है। आई बात समझ में? यस भैया। तो इसके बाद ये देखो मैं r is equal to का फॉर्मूला लगाया नॉर्मल, ये देखो हमने वैल्यूज को डाल दी और जब हम फाइंड आउट किए वैल्यूज को, अच्छा ये चीज ध्यान में रखना, दोनों पॉजिटिव था तो मैंने रूट के बाहर पॉजिटिव साइन लगाया, ठीक है बच्चों, यस। तो ये देखो जब मैंने आंसर निकाला r is equal to zero point eight seven और r is equal to one point one five, तो ये मेरे रेंज के बाहर चला गया, तो ये मेरा आंसर नहीं हो सकता, तो मेरा आंसर ये होगा एमसीक्यू में, ठीक है। तो एमसीक्यू में आपको ऐसे ट्रायल एंड एरर करके देखना है, आपको इतना बड़ा लिखने की जरूरत तो नहीं है, आप लोग तो फास्ट फॉरवर्ड में सॉल्व करोगे, ठीक है। पर ऐसे ही आपको सॉल्व करना है तो इंटरसेक्शन पॉइंट मेरे मीन बन जाते हैं, और बाकी कोई बड़ा क्वेश्चन आएगा तो वो तो तुम लोग नॉर्मली सॉल्व करोगे। जैसे ये देखो ये बड़ा क्वेश्चन, तो ये देखो यहाँ पर मेरे को y on x बोला था, y dependent on x बोला था और x की वैल्यू 55 दे दी थी। तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हम इसको b y on x को निकाल लेंगे। देखो b y on x को हमने निकाल लिया, ये नॉर्मल फॉर्मूला यूज करके, ये आ गया 0.94। इक्वेशन बनाएंगे y on x का और वहां x की वैल्यू डाल देंगे, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो ये सिंपल तरीका है, Regression बहुत इजी चैप्टर है, तुम लोग को बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं भाई, Regression मजाक है, सच्ची में मजाक है Regression, ठीक है। तो Regression का बहुत शॉर्ट रिवीजन था, लेकिन विद इन 10 मिनट्स हमने इसको रिवाइज कर लिया, क्योंकि इसमें कॉन्सेप्ट ही नहीं चैप्टर में, इसमें बस आपको सॉल्विंग के तरीके पता होना चाहिए, that's it, mall खत्म, ठीक है। तो चलो, और Regression की कोई एमसीक्यू की वीडियो नहीं आने वाली है, ठीक है, Regression क्योंकि अब तो टाइम भी नहीं बचा ऑफकोर्स। और तुम लोगों का लाइव सेशन स्ट्रीम होने वाला है 4 तारीख को, ठीक है, आज 3 सितंबर है, 4 सितंबर को तुम्हारा लाइव सेशन होगा रात के टाइम पे, ठीक है, जहां पर हम लोग चर्चा करेंगे, ऐसे ही तुम लोग को चिल आउट करवाएंगे, तो वो लाइव सेशन आप लोग जरूर अटेंड करना। तो इस वीडियो में इतना ही बच्चों, God bless you, all the best for your preparation, take care and bye bye.